दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको MP civil judge के question paper लेकर आया हूं कि mp civil judge में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे 2019 के पेपर में। दोस्तों, यह एग्ज़ाम पंडित मोतीलाल विधि महाविद्यालय द्वारा कंडक्ट करवाया गया था। इस एग्ज़ाम में उन्हीं क्वेश्चनों को पूछा गया था जो mp civil judge के एग्ज़ाम सन 2019 में पूछे गए थे। दोस्तों, इसका एक पार्ट मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर पहले ही अपलोड कर दिया है। आपने अभी तक पहले भाग को नहीं देखा है तो पहला भाग देख लीजिए। इस एग्ज़ाम लेने का एक ही उद्देश्य था, जिन बच्चों ने इस एग्ज़ाम को दिया था उन बच्चों को पंडित मोतीलाल विधि महाविद्यालय द्वारा छतरपुर फ्री कोचिंग उपलब्ध कराई जाएगी। और जिन बच्चों ने एग्ज़ाम नहीं दिया है वह भी अगर कंपटीशन की तैयारी करने के इच्छुक है, डेली क्लासें ले सकते हैं कंपटीशन की और कॉलेज की, तो वह भी इस कंपटीशन की तैयारी कर सकते हैं। लेकिन उन्हें एक आवेदन देना होगा प्रिंसिपल सर को या रजिस्ट्रार सर को। दोस्तों, इसमें अब हम देख सकते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके हर ऑब्जेक्ट को दोस्तों क्लियर कर दूंगा और आगे इसी question paper से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे mp civil judge के एग्जाम में। अगर आप mp civil judge की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। कमेंट बॉक्स में भी दोस्तों मैसेज कर सकते हो अगर आप कंपटीशन क्लासें लेने के इच्छुक हो, लेकिन आपको डेली क्लासें लेनी पड़ेंगी। दोस्तों, इसमें इक्यावन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन अधिनियम के अंतर्गत परिभाषित कुटुंब का सदस्य नहीं है? दोस्तों, कुटुंब के सदस्य को मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम 1961 की धारा टू ई में परिभाषित किया गया है। इसका सी ऑप्शन सही है, पुत्र का पुत्र। अगला पूछा गया था, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम लागू नहीं होता है। दोस्तों, इसका ए ऑप्शन सही है, शासकीय संपत्ति पर मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम लागू नहीं होता।
अगला
पूछा गया था तिरपन अधिनियम के प्रयोजनों को कार्यान्वित करने के लिए नियम बना सकेगी। इसका दोस्तों डी ऑप्शन सही है, राज्य सरकार नियम बना सकेगी। भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी शब्द को परिभाषित किया गया है धारा टू एफ में, यानी कि एफ से याद करना है दोस्तों आपको फर्जी अधिकारी, फर्जी अधिकारी यानी कि भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी। इसके बाद अगला पूछा गया था, मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम राज्य में कब से प्रवृत्त है?
यानी कि पूछा गया था मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम है जो उसे कब से मध्य प्रदेश में लागू किया गया था। इसका ए ऑप्शन सही है 30 दिसंबर 1961 से, और इसे इस एक्ट को मध्य प्रदेश स्थान नियंत्रण अधिनियम 1961 को 25 दिसंबर 1961 को राष्ट्रपति की मंजूरी मिली थी। और इसके बाद अगला पूछा गया था अंतरिम भाड़ा नियत किया जाता है। अंतरिम भाड़ा नियत किया जाता है आरसीए द्वारा, भाड़ा नियंत्रक प्राधिकारी द्वारा। दोस्तों अंतरिम भाड़ा को धारा 11 में बताया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था दोस्तों मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता उन्नीस सौ उनसठ से पाँच क्वेश्चन पूछे गए थे। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन राजस्व अधिकारी है? इसका दोस्तों ए ऑप्शन सही है, आयुक्त। आयुक्त होता है जो राजस्व अधिकारी होता है। अगला पूछा गया था किस धारा के अंतर्गत मार्ग अधिकार तथा अन्य प्राइवेट संबंधित अधिकार को परिभाषित किया है? दोस्तों इसका बी ऑप्शन सही है, धारा 131। धारा 132 में बताए, धारा 132 को निरसित किया गया है और धारा 133 में बाधा का हटाया जाना और धारा 134 में बताया गया है बंद पत्र का निष्पादन। इसके बाद अगला ऑब्जेक्ट पूछा गया था धारा 250 बी के अंतर्गत अपराध है। दोस्तों यह संज्ञेय अपराध भी है और अजमानतीय, यानी कि सी ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों। इसके बाद अगला पूछा गया था राजस्व मंडल की बैठक का मुख्य स्थान क्या है? इसका दोस्तों सी ऑप्शन सही है, ग्वालियर है जो राजस्व मंडल की मुख्य बैठक का स्थान है। अगला पूछा गया था साठवां, आबादी किस धारा के अंतर्गत परिभाषित है? आबादी को धारा टू ए में परिभाषित किया गया है और धारा टू एम में भू अभिलेख शब्द को परिभाषित किया गया है और धारा टू डी में लगान शब्द को परिभाषित किया गया है। इसके बाद दोस्तों भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 से क्वेश्चन पूछे गए थे। इसमें इकसठ नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, लोक दस्तावेज का उल्लेख है, यानी कि जो पब्लिक डॉक्यूमेंट होते हैं उन्हें किस धारा में परिभाषित किया गया है? उसका सी ऑप्शन सही है, यानी कि धारा चौहत्तर में लोक दस्तावेज को परिभाषित किया गया है और धारा पचहत्तर में प्राइवेट दस्तावेज को परिभाषित किया गया है। अगला पूछा गया था, न्यायालय शब्द में कौन नहीं आता है? यानी कि न्यायालय शब्द के अंतर्गत कौन नहीं आते हैं? न्यायाधीश आता है, मजिस्ट्रेट आता है, साक्ष्य लेने के लिए प्राधिकृत सभी व्यक्ति आते हैं न्यायालय शब्द के अंतर्गत। मध्यस्थ इसके अंतर्गत नहीं आते हैं। इसके बाद अगला पूछा गया था, किस दस्तावेज की अंतर्वस्तु का उस व्यक्ति द्वारा जिसने स्वयं उसने देखा है दिया हुआ मौखिक वृत्तांत है? दोस्तों इसका बी ऑप्शन सही है, द्वितीयक साक्ष्य। इसके बाद अगला पूछा गया था, कौन सी धारा रेस जिस्टे के सिद्धांत से संबंधित है? धारा छः है जो रेस जिस्टे के सिद्धांत से संबंधित है। धारा छः को में लिखा है एक ही संव्यवहार के भाग होने वाले तथ्यों की सुसंगति के बारे में। और धारा आठ को दोस्तों आपको याद करना है mppsc से, यानी कि एम से होगा आपको मोटिव या मोटिव यानी कि हेतु, पी से प्रिपरेशन, प्रिपरेशन यानी कि तैयारी, और इस पी से करना है आपको प्रीवियस, प्रीवियस यानी कि पूर्व, और एस से सबट्रैक्शन यानी कि पश्चात, और सी से कंडक्ट यानी कि आचरण। पूर्व हेतु तैयारी, पूर्व एवं पश्चात का आचरण धारा आठ में बताया गया है। और धारा सात में बताया गया है वे तथ्य जो विवादक तथ्यों के प्रसंग, हेतु और परिणाम हैं। धारा नौ में दोस्तों सुसंगत तथ्यों के स्पष्टीकरण या पुनः स्थापना के लिए धारा नौ को शिनाख्त कार्रवाई या शिनाख्त का नियम भी कहा जाता है। इस प्रकार का दोस्तों आपसे ऑब्जेक्ट पूछा जा सकता है कि शिनाख्त की कार्रवाई को किस धारा में परिभाषित किया गया है, उसका ऑप्शन होगा नौ। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, विशेषज्ञ की राय के अंतर्गत दी गई है, इसमें बी ऑप्शन सही है, धारा 45। इसके बाद अगला पूछा गया था, ताज़ा स्मृति के अंतर्गत परिभाषित है, सी ऑप्शन, धारा एक सौ उनसठ। इसके बाद अगला पूछा गया था, सबूत का भार के अंतर्गत दिया गया है, इसका सबूत का भार, इसका ए ऑप्शन सही है।
और धारा 102 में बताया गया है सबूत का भार किस पर होगा। और धारा 103 में बताया गया है विशिष्ट तथ्यों के बारे में सबूत का भार। और धारा 105 में बताया गया है यह साबित करने का भार कि अभियुक्त का जो मामला है वह अपवादों के अंतर्गत आता है। इसके बाद अगला पूछा गया था धारा 45 में किसी विशेषज्ञ का अभिमत है। दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, सहायक और संपुष्टिकारक है। अगला, इनमें से कौन सक्षम साक्षी नहीं है? इसका सी ऑप्शन सही है, मानसिक रूप से विक्षिप्त व्यक्ति सक्षम साक्षी नहीं माना जाता है। इसके बाद अगला पूछा गया था अनियंत्रित होने का बचाव शासित होता है। इसका सी ऑप्शन सही है। धारा 11 में धारा 6 को रेस जेस्टे का सिद्धांत कहते हैं, यानी कि एक ही संव्यवहार के भाग होने वाले तत्वों की सुसंगति के बारे में बताती है धारा 6। और धारा 9 को शिनाख्त कार्रवाई कहा जाता है। इसके बाद अगला पूछा गया था फोटो के द्वारा संदिग्ध व्यक्ति की पहचान। इसमें बी ऑप्शन सही है, साक्ष्य में स्वीकार है। अगला बहत्तर नंबर का पूछा गया था न्यायेतर संस्कृति वह संस्कृति है जो की जाती है। दोस्तों इसका डी ऑप्शन सही है, चिकित्सक के समक्ष एवं मित्र के समक्ष। इसके बाद अगला पूछा गया था एक मामले में अनुसंधान के दौरान आयोजित पहचान परे भारतीय साक्ष्य अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत साक्ष्य में ग्राह्य है? दोस्तों इसका डी ऑप्शन सही है, यानी कि नौ। नौ को शिनाख्त कार्रवाई के नाम से भी जाना जाता है। और धारा सात को वे तत्व जो विवादक तत्वों के प्रसंग हेतु या परिणाम है। धारा छः को रेस जेस्टे, छः से रेस जेस्टे, जेस्टे याद करना है दोस्तों, रेस जेस्टे शब्द को परिभाषित किया गया है धारा छः में। धारा आठ में दोस्तों अब याद करना है M P P P S C, यानी कि mppsc को याद करना है धारा आठ में, यानी कि हेतु तैयारी पूर्व एवं पश्चात का आचरण धारा आठ में बताया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था अभियुक्त का आचरण सुसंगत है अंतर्गत। इसमें दोस्तों धारा आठ है जो इसका ये ऑप्शन सही होगा। इसके बाद अगला पूछा गया था पचहत्तरवां, किसी तत्व को प्रमाणित करने के लिए कितने साक्ष्यों की आवश्यकता होती है? इसका डी ऑप्शन सही है, कोई संख्या दर्शित नहीं है। इसके बाद भारतीय दंड संहिता 1860 से पूछे गए थे प्रश्न MP Civil JUDGE के एग्जाम में। दोस्तों इसमें छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय दंड संहिता कब लागू की गई? इसका सी ऑप्शन सही है, अठारह सौ बासठ में भारतीय दंड संहिता लागू की गई। इसके बाद अगला पूछा गया था, भारतीय दंड संहिता का प्रारूप किसने तैयार किया? इसका डी ऑप्शन सही है, मैकाले ने। इसके बाद अगला पूछा गया था अठहत्तरवां, दुराशय से तात्पर्य है। दोस्तों इसका डी ऑप्शन सही है, आपराधिक आशय। इसके बाद अगला पूछा गया था, कौन सा अपराध का आवश्यक तत्व नहीं है? दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, हेतु। इसके बाद अगला पूछा गया था, प्रत्येक संविधि में दुराशय अंतर्निहित माना जाता है जब तक कि इसके प्रतिकूल सिद्ध नहीं किया जाता है। यह किस मामले में निर्धारित किया गया? इसका ए ऑप्शन सही है। इसके बाद अगला पूछा गया था इक्यासीवा, ए ए नाम का एक व्यक्ति है जो एक अच्छा तैराक है, बी को नदी में डूबते हुए देखता है, ए बी को नहीं बचाता है तथा बी है जो डूबकर मर जाता है। ए किस अपराध का दोषी होगा? इसका डी ऑप्शन सही है, ए ने कोई भी अपराध नहीं किया है। इसके बाद बयासी नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, न्यायालय शब्द को भारतीय दंड संहिता की किस धारा में परिभाषित किया गया है? न्यायालय शब्द को भारतीय दंड संहिता की धारा 20 में परिभाषित किया गया है, यानी कि डी ऑप्शन सही है। और धारा सत धारा सत्रह में परिभाषित किया गया है सरकार। सरकार से याद करना है दोस्तों सत्रह, सत्रह सरकार। धारा अठारह से इंडिया, इंडिया यानी कि भारत को परिभाषित किया गया है धारा अठारह में। धारा उन्नीस में न्यायाधीश शब्द को परिभाषित किया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन एक लोक सेवक नहीं है? दोस्तों लोक सेवक कौन नहीं है? इसका डी ऑप्शन सही है, विश्वविद्यालय का परीक्षक एक लोक सेवक नहीं है। इसके बाद अगला पूछा गया था चौरासी, सामान्य आशय भारतीय दंड संहिता की किस धारा में परिभाषित किया गया है? सामान्य आशय को भारतीय दंड संहिता की धारा चौंतीस में परिभाषित किया गया है। इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। और धारा एक सौ उनचास में सामान्य उद्देश्य को परिभाषित किया गया है। और धारा दो सौ संतानवे में कब्रिस्तानों आदि में अत्याचार करना, यानी कि किसी धर्म के विरुद्ध कोई अपराध करता है उसके बारे में बताया गया है धारा दो सौ संतानवे में। अगर कोई व्यक्ति है कब्रिस्तान में अत्याचार करता है तो उसे धारा दो सौ संतानवे के तहत दंडित किया जाएगा। इसके बाद धारा 316 में बताया गया है सजीव आजाद शिशु की मृत्यु कारित करना, यानी कि एक ऐसा शिशु जो अभी गर्भ में है, गर्भ में है, आप उसकी मृत्यु कारित कर देते हो तो आपको धारा 316 के अंतर्गत सजा दी जाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था पचासी, सामान्य आशय का तात्पर्य है। दोस्तों सभी द्वारा आशय में भागीदारी होना। अगला क्वेश्चन पूछा गया था भारतीय दंड संहिता की धारा तिरपन में कितने प्रकार के दंडों का प्रावधान किया गया है? इसका दोस्तों ये ऑप्शन सही है, छह प्रकार के दंडों के बारे में प्रावधान किया गया है। पहला तो है मृत्युदंड, और दूसरा है आजीवन कारावास, और तीसरा है काले पानी की सजा, और चौथा है संपत्ति का संहरण, और पांचवा है कारावास, और छठवां है जुर्माना। दोस्तों छह प्रकार के दंड को भारतीय दंड संहिता में बताया गया है, लेकिन जो तीसरे नंबर की सज़ा है काले पानी की सज़ा, काले पानी की सज़ा को सन उन्नीस सौ उनचास में निरसित कर दिया गया है। आज वर्तमान में पांच प्रकार की सज़ा ही किसी व्यक्ति को दी जाती हैं। आपसे आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है कि काले पानी की जो सज़ा थी उसे कब निरसित किया गया है, इसलिए इस क्वेश्चन को आपको याद रखना है। सन उन्नीस सौ उनचास में काले पानी की सज़ा को निरसित कर दिया गया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, यदि बालक द्वारा किया गया कोई कार्य अपराध नहीं है, यदि वह बालक है, इसका बी ऑप्शन सही है, सात वर्ष से अधिक किंतु बारह वर्ष से कम आयु का अपरिपक्व बुद्धि का। इसके बाद अगला पूछा गया था, हत्या के अपराध के लिए भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 302 में क्या दंड प्रावधान है? दोस्तों इसका डी ऑप्शन सही है, मृत्युदंड या आजीवन कारावास और जुर्माना प्लस जुर्माना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था नवासी, भारतीय दंड संहिता की धारा इक्यासी में आशय होना चाहिए। इसका दोस्तों डी ऑप्शन सही है, आ अथवा बी, ए हो सकता है या बी हो सकता है। इसके बाद अगला पूछा गया था नब्बे, दी मिनिमस क्यूरेट लेक्स का सिद्धांत दिया गया है। दोस्तों इसका डी ऑप्शन सही है, धारा पंचानवे में। और धारा चौरानवे में बताया गया है वह कार्य जिसको करने के लिए कोई व्यक्ति धमकियों द्वारा विवश किया गया है। और धारा तिरानवे में सद्भावपूर्वक दी गई संसूचना के बारे में बताया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी उन्नीस सौ तिहत्तर में इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था। दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर में कितनी धाराएं? इसका ए ऑप्शन सही है चार सौ चौरासी। अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर में किसके द्वारा संशोधन किया जा सकता है? इसका दोस्तों ए ऑप्शन सही है, संसद अथवा किसी राज्य विधानसभा द्वारा। इसके बाद अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा टू सी में परिभाषित किया गया है। दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, संज्ञेय अपराध को और जमानती अपराध को धारा टू ए में परिभाषित किया गया है और असंज्ञेय अपराध को धारा टू आई में परिभाषित किया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था किसी अपराध का अन्वेषण किया जाता है, किसी अपराध का अन्वेषण किया जाता है पुलिस अधिकारी द्वारा, ये ऑप्शन सही था। इसके बाद अगला अन्वेषण का उद्देश्य होता है। दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, अभियुक्त के विरुद्ध साक्ष्य एकत्र करना। इसके बाद अगला पूछा गया था प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट अधिकतम जुर्माना लगा सकता है। दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, दस हजार रुपये तक। इसके बाद अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत कुछ अपराधों में जनता द्वारा सूचना दिए जाने का प्रावधान है। इसका डी ऑप्शन सही है, धारा उनतालीस में जनता सूचना दे सकती है पुलिस को। इसके बाद अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता की निम्न किस धारा के अंतर्गत पुलिस अभियुक्त को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है, यानी कि पुलिस किस धारा के अंतर्गत अभियुक्त को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है? इसका सी ऑप्शन सही है, धारा इकतालीस के अंतर्गत पुलिस किसी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है, उसके पास यह पावर है। इसके बाद अगला पूछा गया था दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत तलाशी वारंट जारी किया जाता है? दोस्तों इसमें बी ऑप्शन सही है, धारा तिरानवे के अंतर्गत। इसके बाद अगला पूछा गया था परिशांति बनाए रखने हेतु दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 106 के अंतर्गत अधिकतम कितने समय के लिए बंद पत्र भरवाया जा सकता है? दोस्तों अधिकतम तीन वर्ष के लिए बंद पत्र भरवाया जा सकता है। इसके बाद अगला पूछा गया था धारा 125 दंड प्रक्रिया संहिता में भरण पोषण की सहायता कौन पा सकता है? दोस्तों इसका ए ऑप्शन सही है। इसके बाद अगला पूछा गया था, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ चौवन के अधीन प्रथम सूचना रिपोर्ट दी जा सकती है। इसका दोस्तों इसका सी ऑप्शन सही है, केवल संज्ञेय अपराध के संबंध में ही। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था 103 दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी के अनुसार अंतर्निहित शक्ति निहित है। इसका ए ऑप्शन सही है, उच्च न्यायालय में। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अन्वेषण अधिकारी द्वारा आज्ञापक रूप में केस डायरी में लिखा जाता है, यानी कि केस डायरी को किस धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया है सीआरपीसी की। दोस्तों इसका आंसर है सी ऑप्शन, धारा एक सौ बहत्तर की। अगला पूछा गया था, पुलिस के समक्ष उपस्थिति के लिए नोटिस दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में दिया जाता है? इसका बी ऑप्शन सही है, यानी कि धारा इकतालीस ए के अंतर्गत। और धारा इकतालीस सी में परिभाषित किया गया है जिलों में नियंत्रण कक्ष होंगे। और धारा इकतालीस में बताया गया है बिना वारंट के गिरफ्तारी। और धारा इकतालीस बी में बताया गया है कि गिरफ्तारी की प्रक्रिया तथा गिरफ्तार करने वाले अधिकारी के क्या कर्तव्य होंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, पराक्रम लिखित अधिनियम 1881 से। इसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बैंकर शब्द संबंधित है। इसमें बी ऑप्शन सही है, यानी कि धारा तीन और धारा छः में चेक शब्द को परिभाषित किया गया है और धारा दो को निरसित किया गया है और धारा पाँच में विनिमय पत्र को परिभाषित किया गया है। इसके बाद अगला पूछा गया था, पराक्रम लिखित अधिनियम के अनुसार बैंकर के अंतर्गत कौन आता है? इसका दोस्तों सी ऑप्शन सही है, ए एवं बी दोनों आते हैं। इसके बाद अगला पूछा गया था, पराक्रम लिखित अधिनियम के अधीन दंडनीय प्रत्येक अपराध की प्रकृति है। दोस्तों इसका ए ऑप्शन सही है। इसके बाद अगला पूछा गया था, अप्राप्त राशि होने के कारण चेकों के अनादत्त हो जाने की दशा में शास्त्रियों से संबंधित अध्याय कौन सा है? इसका दोस्तों बी ऑप्शन सही है, अध्याय सत्रह। और अध्याय सोलह में बताया गया है अंतर्राष्ट्रीय विधि के विषय में, यानी कि अध्याय सोलह है जो बात करता है अंतर्राष्ट्रीय विधि के विषय में। और धारा अठारह है ही नहीं और ना ही धारा उन्नीस है, धारा सत्रह तक है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था, आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन 110, किसने पराक्रम लिखित अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ इक्यासी का प्रारूप तैयार किया है? दोस्तों इसका ए ऑप्शन सही है, तृतीय विधि आयोग ने पराक्रम लिखित अधिनियम 1881 का जो प्रारूप है तैयार किया था। दोस्तों civil judge के एग्जाम में यही 110 क्वेश्चन पूछे गए थे और 20 क्वेश्चन और 20 क्वेश्चन दोस्तों एमपी जीके के पूछे गए थे और 10 क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे गए थे और 10 क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे गए थे। इस प्रकार 150 नंबर का MP civil judge का एग्जाम पूछा जाता है। ना ही इसमें किसी प्रकार की माइनस मार्किंग होती है, इसलिए आपको सभी 150 क्वेश्चन को टिक कर कर आना है और इस question paper को बहुत ही अच्छे से इन ऑब्जेक्ट को तैयार कर लेना है। इन्हीं ऑब्जेक्ट को दोस्तों रिपीट भी किया जा सकता है और इस वीडियो के माध्यम से मैंने हर ऑब्जेक्ट को क्लियर कर दिया है। आपको अगर किसी ऑब्जेक्ट में कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।